नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मेरे प्रिय दर्शकों, बात करने वाले हैं 29 अगस्त से 3 सितंबर तक लव राशिफल के बारे में। प्रिय दर्शकों, कैसा रहने वाला है पूरा सप्ताह आपके लिए, ये वीकली होरोस्कोप है। और प्रिय दर्शकों, कहते हैं ज्योतिष शास्त्र में आपकी कुंडली में शुक्र की सकारात्मकता ही आपके प्रेम जीवन का भविष्य तय करती है। यदि किसी भी समय शुक्र आपकी कुंडली में सकारात्मक अवस्था में है तो आपके रिश्तों में कम संघर्ष और प्रेम में अधिक अवसर दिखाई देंगे। प्रेम और वैवाहिक जीवन में जो जातक एक दूसरे से प्रेम के बंधन में बंधे हुए हैं, तो प्रिय दर्शकों जानें प्रेम जीवन के लिहाज से कैसा गुजरेगा ये पूरा सप्ताह आपके लिए। यह दैनिक प्रेम राशिफल चंद्रमा की गणना पर आधारित है। तो हम शुरुआत करते हैं सबसे पहले मेष लव राशिफल के बारे में। और ये राशिफल जो है इसका स्वामी जो बनता है मंगल ग्रह बनता है। देखिए, यदि आप किसी के साथ लंबे अरसे से किसी प्रेम संबंधों में हैं तो इस सप्ताह आप उनसे प्रेम विवाह करने का वादा करते हुए अपने इस रिश्ते को एक कदम और आगे बढ़ा सकते हैं। ऐसे में आपके लिए बेहतर यही होगा कि उनसे कुछ भी ऐसा वादा बिल्कुल न करें जिसको लेकर आप खुद भी सुनिश्चित न हो। अगर आपकी शादी को काफ़ी समय हो गया है, किसी कारणवश आपके दाम्पत्य जीवन में किसी प्रकार की कोई दिक्कत की स्थिति बन लगी थी, तो इस सप्ताह आपको अपने विवेक का इस्तेमाल करके अपने शादीशुदा जीवन में आ रही समस्या को हल करने के साथ अपने रिश्ते को फिर से तरोताज़ा करने की जरूरत आपको होगी। बात करेंगे वृषभ लव राशिफल के बारे में, जिसका स्वामी शुक्र ग्रह बनता है। इस सप्ताह अपने प्रेमी प्रेमिका को रिझाने के लिए आप कई स्वांग रच सकते हैं। यही होगा कि आप अपने लव मेट को खुश कर सके। आपके प्रयासों से आपका लव मेट खुश भी होगा और प्रेम जीवन में अच्छे बदलाव देखने को मिलेंगे। अपने प्रेमी के साथ आप दिली रूप से करीबी बढ़ाएंगे। यह आप दोनों के भविष्य के लिए अच्छा है। विवाहित जातकों के लिए सप्ताह सामान्य से उत्तम रहेगा। हालांकि बीच-बीच में थोड़ी बहुत कहासुनी जीवन साथी के साथ संभव है, परंतु कई शुभ ग्रहों की दृष्टि आपकी इस कहासुनी में भी रस घोलने का कार्य करेगी। बात करेंगे मिथुन लव राशिफल के बारे में, जिसका स्वामी बुध ग्रह बनता है। इस समय आपको अपने प्रेम जीवन का सबल पक्ष दिखाई देगा और एक दूसरे से प्यार की भावना मजबूत होगी। इस दौरान आपको अपनी किसी समस्याओं से निकलने में अपने प्रेमी का साथ भी मिलने के योग बन रहे हैं। इस सप्ताह आपके साथ कई घटनाएं ऐसी होगी जब आपको महसूस होगा कि शादी के वक्त किए गए सारे वादे सच्चे हैं। इस दौरान आप पाएंगे कि आपका जीवन साथी ही आपकी असली हमदम है, जिस पर आप आंख मूंद कर विश्वास कर सकते हैं। बात करेंगे कर्क लव राशिफल के बारे में। स्वामी बनता है चंद्रमा। प्रेम संबंधों के लिहाज से देखा जाए तो इस सप्ताह आप एक अच्छे प्रेमी बनने में पूरी तरह सफल रहेंगे, क्योंकि इस समय आपका प्रेमी आपसे संतुष्ट रहेगा। साथ ही उन्हें पूर्व में आपसे संवाद करने में जो भी परेशानी आ रही थी वो भी अभी पूरी तरह से दूर हो सकेगी। साथ ही इस सप्ताह प्रेमी के मन में भी संतुष्टि का भाव आपको प्रसन्नता देने का कार्य करेगा। इस सप्ताह आप अपने ससुराल पक्ष के लोगों से अपने रिश्ते बेहतर करने में सफल रहेंगे। बात करेंगे सिंह लव राशिफल, जिसका स्वामी सूर्य ग्रह बनता है। इस पूरे ही सप्ताह प्रेमी जातकों के बीच प्रेम और संपर्क का भाव बना रहेगा। साथ ही वो जातक जो किसी भी कारणवश अपने प्रेमी से दूर रहते हैं, उनके प्रेम में भी इस सप्ताह सामान्य से अधिक गहराई जो है दिखाई देगी और आपस का विश्वास भी बढ़ सकेगा, जिसके बाद आप दोनों के बीच इन दूरियों का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। बात करेंगे कन्या लव राशिफल के बारे में, जिसका स्वामी बनता है बुध ग्रह। प्रेम में पड़े इस राशि के लोगों को इस सप्ताह अपने लव मेट के साथ रोमांटिक समय बिताने का अच्छा मौका मिलेगा। अपने दिल की बातों को आप अपने प्रेमी के साथ साझा करके अच्छा महसूस करेंगे। प्रेम जीवन में स्थिरता रहेगी, जिसके कारण आप अन्य क्षेत्रों में भी इस समय अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे। इस सप्ताह आपको महसूस होगा कि आपका वैवाहिक जीवन बहुत खूबसूरत है, जिसके कारण आप और आपका जीवन साथी साथ मिलकर अपने वैवाहिक जीवन की बेहतरीन याद रचेंगे और उसे और बेहतर बनाने का प्रयास भी करेंगे। बात करेंगे तुला लव राशिफल, जिसका स्वामी बनता है शुक्र ग्रह। अगर इस सप्ताह के सकारात्मक पहलू पर नजर डालें तो आपकी राशि के कुछ प्रेमी जातक शादी के पवित्र बंधन में बंधने का बड़ा फैसला ले सकते हैं। इसलिए आप प्रेमी को अपने घर वालों से मिलवाने का प्रयास करते हुए घर वालों के समक्ष अपने रिश्ते और प्रेम की अपनी इच्छा को रख सकते हैं। काफ़ी वक्त बाद आप और आपका जीवन साथी इस हफ्ते शांति भरे वातावरण में एक दूसरे के साथ समय व्यतीत कर सकते हैं। बात करेंगे वृश्चिक राशिफल, जिसका स्वामी बनता है मंगल ग्रह। देखिए, रोमांस के नज़रिए से अगर हम देखें तो आपकी ज़िंदगी को कोई नया मोड़ ले सकते हैं आप, क्योंकि संभव है कि प्रेमी आपसे कोई बड़ा वादा ले या अपेक्षा रखे, जिसके बारे में आप जल्दबाजी में कोई भी निर्णय न लेते हुए प्रेमी से कुछ समय मांग ले। ऐसे में आपकी दुविधा आपके प्रेमी को कुछ परेशान भी कर सकती है। इसलिए बात को गोल मोल घुमाने की जगह उनसे साफ शब्दों में बात करना ही आपके लिए बेहतर रहेगा। बात करेंगे धनु लव राशिफल, जिसका स्वामी बनता है गुरु ग्रह।
ये सप्ताह आपके प्रेम जीवन के लिए सबसे बेहतर सप्ताह साबित होगा, क्योंकि ये वही समय होगा जब आप दोनों एक दूसरे के साथ प्यार के सागर में गोते लगाएंगे और इस समय आप अपने प्रेम को अपने दोस्तों से मिलवाने का फैसला भी ले सकते हैं। इस सप्ताह शादीशुदा जातकों के ऊपर प्रेम और कामुकता दोनों ही हावी रहेगी। बात करेंगे मकर लव राशिफल। स्वामी बनता शनि ग्रह। प्रेम की भविष्यवाणी के अनुसार इस सप्ताह आपके और प्रिय के आपसी तालमेल में सुधार करने वाला साबित होगा, क्योंकि इसी तालमेल के कारण ही अपने इस पवित्र रिश्ते में आ रही हर समस्याएं आप दूर करने में सफल रहेंगे और इससे आपको प्रेमी संग सुंदर समय व्यतीत करने का अवसर भी मिल सकेगा। इस सप्ताह आपके जीवन साथी का आपके परिवार के प्रति देखभाल भरा व्यवहार आपके गर्व की अनुभूति कराएगा, क्योंकि इस दौरान आप जब भी अपने साथी को घर पर बड़े सदस्यों की लगने के साथ सेवा करते देखें तो आपका आकर्षण उनके प्रति और अधिक बढ़ जाएगा। बात करेंगे कुंभ लव राशिफल। स्वामी बनता है शनि ग्रह। इस सप्ताह आपके प्रेम जीवन में सकारात्मक बदलाव देखने को मिलेंगे। अपने बातों को स्पष्टता से आप अपने प्रेमी के सामने रखेंगे, जिससे उनको हार्दिक खुश जो है प्राप्त होगी। प्रेमी को खुश करने के लिए उन्हें किसी खूबसूरत जगह पर घुमाने का भी आप प्लान बना सकते हैं। बात करेंगे अब मीन लव राशिफल के बारे में। स्वामी बनता है गुरु ग्रह। देखिए, प्रेम राशिफल के अनुसार आप अपने प्यारी और मीठी बातों में अपने प्रिय को निभाने का प्रयास करेंगे, उसमें आपको सफलता मिलेगी, जिससे वह आप खुश रहेंगे, क्योंकि इस समय घरों की स्थिति अनुकूल होगी। ऐसे में इस शुभ कार्य का उत्तम लाभ उठाए। नवविवाहित वो जातक जो कई समय से, मतलब काफ़ी समय से अपने दाम्पत्य जीवन में विस्तार करने का प्रयास कर रहे थे, उन्हें इस दौरान किसी नन्हे मेहमान के आने की खुशखबरी मिल सकेगी। तो प्रिय दर्शकों, यह था लव राशिफल। अब आपको बताने वाला हूँ आज का खास उपाय। आपको क्या करना है, आपको थोड़ा सा इत्र लेना है और अपने यहाँ पर गुरु पर्वत पर आपको उसको लगाना है। ओम द्राम द्रीम द्रोम सैम शुक्राय नमः, इस मंत्र का जाप करना है और साथ में अपनी मनोकामना भी आपको बोलनी है। और माँ दुर्गा को जो है सफ़ेद चीज़ों का, मिठाई का जो है भोग लगाना है। तो प्रिय दर्शकों, आपके दाम्पत्य जीवन में खुशी आ जाएगी। तो आज के लिए बस इतना ही। जय माता दी।